धनपत भाई आप कह रहे हो फर्स्ट टाइमर ने 20 किलो दूध दिया, पब्लिक तो नहीं मानेगी और मैं भी मानने को तैयार नहीं हूँ, प्रूव कैसे करोगे इस बात को?
आप अगर कहीं भाई ने दूध देखना है ना, बे फोन करे बे बात कभी भी आस के है पाँच टू पाँच दूध पे।
हाँ, अच्छा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Viraj dairy and farming में। आशा करता हूं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, सुरक्षित होंगे। तो डिस्ट्रिक्ट Rewari का गांव है मसीत और ताज़ा ब्याई हुई जो भैंसें हैं उनका जो आवागमन है, खरीद बेच का जो कामकाज है मैं कहूँगा शुरू हो गया है। उसी की तर्ज पे जो दो शानदार भैंसें हैं वो आज आप सब पशुपालक भाइयों के समक्ष लेकर के आए हैं। दोनों बिल्कुल ताज़ा ब्याई हुई, बिल्कुल ताज़ा काविंग करी हुई है, नन्हे जो नवजात जो शिशु है साथ में आप देख सकते हो, काफ़ी बेहतरीन पशुधन। तो युवा चेहरे हैं धनपत भाई, अगर बाखड़ी भैंसें लेनी हो या फिर जो ताज़ा ब्याई भैंसें हैं वो लेनी हो, बिल्कुल वाजिब दाम में मैं कहूँगा इससे बेहतर डिस्ट्रिक्ट Rewari में कुछ हो ही नहीं सकता। और सीधा लेकर के चलेंगे भाई के पास, जानेंगे डिटेल्स। नमस्कार धनपत भाई।
<coughs> नमस्कार भाई, जो भी आपकी ये वीडियो देख रहा है उसको हमारे हाथ जोड़ कर नमस्कार।
जी जी, कैसे हो आप?
भाई बढ़िया है,
आज ताज़ा ब्याई हुई कितनी? दो भैंसे, दो भैंसे दिखाओगे, ठीक है।
दो है भाई। हाँ
तो क्या कुछ दूध अच्छा खासा है अभी?
अच्छा खासा भाई, एक बोल रहा था आपकी वीडियो में कुछ करके दिखाएंगे, तो ये ट्रेलर है एक बार।
अच्छा, ये ट्रेलर है तो अभी भी मतलब ये वैसे दिखानी है अभी, ठीक है।
हाँ खाली
शुरू करेंगे यहीं से, बता दीजिए क्या कुछ डिटेल्स है।
सेकंड टाइमर है भाई।
बहुत बढ़िया जी, ठीक है।
हाँ
क्या कुछ दूध की रिपोर्ट है अभी?
हाँ, बीस किलो दूध काट के का दे रखा है फर्स्ट ने।
20 किलो दूध काटे का फर्स्ट टाइमर ने दे रखे।
हाँ अभी भी बहुत अच्छा है दूध है।
अच्छा अच्छा, तो नीचे बच्चा कटड़ी है।
तीन तारीख की रात को भी आई हुई है। कटड़ी है।
तो आज 11 तारीख यानी कि 8 दिन का ब्याह हुआ पशुधन। और सेकंड टाइमर जो झोटी है वो आप देखें, सिंगों से लेकर के हाइट लेंथ कदकाठी एक बार खोल करके घुमा के थोड़ा सा चला करके ज़रूर दिखाएं।
अरे एक बार दमाई
तो जितना भी पशुधन भाई के यहाँ से दिखाते हैं सारा साफ सुथरा जो पशुधन वो। और धनपत भाई आप कह रहे हो फर्स्ट टाइमर ने 20 किलो दूध दिया, पब्लिक तो नहीं मानेगी और मैं भी मानने को तैयार नहीं हूँ, प्रूव कैसे करोगे इस बात को?
आपको चैनल बना के दिखावांगा भाई।
अच्छा, तो कैसे, मतलब देखिए सबके घर में लगभग लगभग 20-20 किलो दूध वैसे दे देती हैं, बताते हैं, लेकिन अगर प्रमाण देखें तो क्योंकि प्रमाण के ऊपर ही सब कुछ टिका हुआ है।
जी भाई ने भाई ज्यादा हुआ है वो ही देख लेगा।
जी लेकर के जाएं, लास्ट तक लेकर के जाएं प्लीज। तो ये देखें जी, पहले ब्यात में 20 किलो दूध की रिपोर्ट बता रहे हैं, अब सेकंड लैक्टेशन में काफी और कह रहे हैं जिस भाई को कोई भी डाउट है किसी तरह का वो अब अपने घर से काटा या बाल्टी ले आए और अब इसका दूध देख लें।
अपने घर से काटा बाल्टी ले गई बाजा हुए।
तो दूध बताने को तैयार नहीं है। पिछली वीडियो में भाई ने कमिटमेंट किया था कि कुछ
पड़ती जान लागे, दो साल हो गए ब्याही ने नए दूध ना हो रही।
क्यों सारी लाल में सुई रखा रहे इसमें इसने खान नो ही रहे सारी जान।
दो साल हो गए ना पड़ती ने, नए दूध ना हो रही।
ला एक मरा डब्बी डॉक्टर उस द्वारा फोन करो ही डॉक्टर साहब राम राम।
राम राम भाई, घने दिन में फोन मिलाया।
के फोन करया डॉक्टर साहब, या मैं दो साल पहले ब्याही दी, नए दूध ना होती।
इसने न्यूट्री डाइट ना खवाता।
ना डॉक्टर साहब न्यूट्री डाइट तो ना खवाई,
और बड़ी गलती कर रहा पहलवान, न्यूट्री डाइट खवा इसने।
फिर हो जाएगी डॉक्टर साहब।
नए दूध भी होगी, छोटे बच्चा न खवाओगे वे तौले तैयार होंगे।
ठीक है डॉक्टर साहब, आज ले आऊँ मैं पच्चीस किलो वाली बाल्टी न्यूट्री डाइट की। चल भगवान न्यूट्री डाइट ले आओगे। पशु चाहे छोटा हो या बड़ा हो, सभी पशुओं को न्यूट्री डाइट जरूर खिलाएं। न्यूट्री डाइट खिलाने से आपका पशु समय पर नए दूध होगा, बांझ नहीं होगा और छोटे पशु जल्दी तैयार होंगे।
करके दिखाएंगे, कुछ नया करके दिखाएंगे। और भाई कह रहे हैं कि इसकी दो भैंसे लेकर के आए हैं, ज़बरदस्त इनकी लाइव मिल्किंग कहीं ना कहीं चलाने का जो प्रयास है वो करेंगे यहाँ से। तो अच्छी खासी जो दूध की रिपोर्ट, अच्छा खासा जो पशुधन है, इनसे एक्सपेक्ट हम कर रहे हैं, उम्मीद लगा करके बैठे हैं। buffalo आप देखो, सेकंड टाइमर, खाने दाने में काफ़ी बिजी, काफ़ी व्यस्त आप यहाँ पे देख सकते हैं। हरे चारे की भाई के खेतों में अति उत्तम जो व्यवस्था है वो मैं कहूँगा। और पशुधन आप देख सकते हैं। सेकंड टाइमर छोटी है, आठ दिन की ब्याई हुई, नीचे जो हेल्दी मेल काफ यानी कि जो कटड़ा है उसको इसने जन्म दे रखा है। बॉडी वेट आप देखें, हाइट लेंथ कदकाठी है वो आप देखें, ज़बरदस्त, काफ़ी काफ़ी ज़बरदस्त। और आज वीडियो बारह जुलाई को शाम के समय करीब करीब पाँच साढ़े पाँच बजे मैं कवर कर रहा हूँ। ठीक है भाई, बांध दीजिए। ये देखें, नज़दीक से एक बार बांध लो, ठंड वगैरह है वो, और अपने पशुपालक भाइयों को नज़दीक से दिखा दूंगा। ये आप देखो जी, साफ सुथरे ज़बरदस्त जो थन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ये देखें, साफ सुथरे ज़बरदस्त थन, अडर की जो क्वालिटी है वो आप देख सकते हो, ज़बरदस्त जो अडर है वो, अच्छे खासे जो दूध की उम्मीदें हैं, जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो।
बाल्टी ले काट। कुछ नहीं भाई, भरी नहीं है पीछे से।
ठीक है, कितना दूध निकाल देगी? आप कह रहे हो फर्स्ट टाइमर ने बीस किलो दूध दिया है, और इस बात को अगर आप, मैं आपको कहूँ कि प्रमाणित करो तो कैसे करोगे?
आज का टाइम में दूध बहुत अच्छा है,
अच्छा, तो आज के टाइम में अगर दूध अच्छा है तो पिछली बार में इसने बीस किलो दूध दिया था, ऐसा आप बोल रहे हो?
देखी है भाई।
अच्छा ठीक है,
हाँ वहाँ बाण सी दोनों बहन
ये दोनों बहनें हैं, ठीक है ठीक है। तो क्या सेल करनी है?
भाई ना ना एक ट्रेलर दिखानू खाली बस।
अभी सेल नहीं करनी। अच्छा, तो लोग बहुत सारे ये भी बोलेंगे कि वीडियो क्यों बनवा रहे हो अगर सेल नहीं करनी तो।
कमेंट में दिखा रखो कई भाई अपन मतलब अपन दुलवाए तो भाई दो मतलब ये पिछली बार दूध अपन ठीक है कह रहे बोलो कुछ करांगे नहीं हो तो आपा भी कह रहा भाई तैयार हम को लगाओ अपनी भाषा मेहनत करो।
ठीक है, हाँ, अच्छा ठीक है।
हाँ संदेश है।
तो ये बस एक जस्ट ए इंफॉर्मेशन है, और अभी आगे चल करके मिल्किंग कराने का कहीं ना कहीं प्लान है आपका।
हाँ वो दिखान को यो से भाई पशु है दिखाया जाएगा सोशल मीडिया को है, मैं किसी का नु को नहीं ठाड़ते वो करूँगी दबाव बनाऊँ भाई यो काम करो
हाँ ठीक है, जी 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 बिल्कुल ठीक है। तो सेल के लिए अवेलेबल नहीं है एक पशुधन। दूसरा है धनपत भाई, क्या कुछ डिटेल्स हैं इसकी और बता दीजिए।
भाई। तीसरा टाइम में है,
तीसरे टाइम में ब्याई हुई है, ठीक है।
ब्याह हुई है, ये तीस तारीख की रात को कटड़ा है,
और नीचे कटड़ा है ये भी, दोनों के नहीं?
वो कट वो कटड़ी है इसके लिए
अच्छा वो कटड़ी थी उसके नीचे, माफ़ी चाहूँगा। जो सेकंड टाइमर झोटी है इसके नीचे हेल्दी जो फीमेल काफ है वो, और इसके नीचे हेल्दी जो मेल काफ है वो। किस तारीख को, कौन सी तिथि?
तीस तारीख की रात को, वो तीन तारीख की रात को, तीस तारीख की रात को।
तीस तारीख की, ठीक है। तो ये ग्यारह दिन की ब्याई हो गई, ग्यारह बारह दिन की, ठीक है।
हाँ
क्या कुछ दूध की रिपोर्ट है इससे?
बाईस ने दे रखा बाईस किलो सेकंड टाइमर में।
दूसरे ब्यांत में बाईस किलो दूध, ठीक है।
हाँ
तो अब की बार इससे भी अच्छी खासी उम्मीद, ठीक है जी।
वह बिल्कुल चल रही है, पशु अच्छा ही
खोलो एक बार, घुमाओ चलाओ। एक और पशुधन देखें जी, थर्ड लैक्टेशन में काविंग करा किया है इसने भी, और भाई कह रहे हैं कि सेकंड लैक्टेशन में 22 किलो दूध कहीं ना कहीं इसने दिया है। बाकी मैं कहूँगा पशुपालक भाइयों के साथ हूँ, अगर भाई बता रहे हैं दिया है तो हम एक अज्यूम कर सकते हैं।
या नहीं भैंस देखो भाई
वैसे बॉडी स्ट्रक्चर, कद काठी, हाइट और जो वेट है वो तो बता ही रहा है कि दूध का पशु है। बाकी अगर फिर भी हम नहीं माने तो कह रहे हैं कि ये तो एक ट्रेलर है, जो पूरी मूवी है जल्दी ही हम सबके सामने होगी। जो लाइव मिल्किंग है वो भाई कराना ज़रूर पसंद करेंगे अपने घर से। ये देखें, full body weight, full height में ज़बरदस्त पैरों के बीच का जो टाइट अडर है वो इस buffalo में आपको देखने को मिल रहा है, ये आप देखिए। और ज़बरदस्त ज़बरदस्त जो लेवा है वो मैं कहूँगा दूध वाली जो भैंस है कैरेक्टर से पूरी पूरी मैं कहूँगा खरी उतरेगी। नाइस जो ज़बरदस्त टिट स्पेसिंग है उसमें, और पीछे से जो पीठ की चौड़ाई है वो आप देखिए। तो जितनी भी भैंसें, जितना भी पशुधन लेकर के आते हैं, नॉर्मल क्वालिटी में अगर लाएंगे तो नॉर्मल रेट होंगे। भाई के फार्म की खास बात मैं बता देता हूँ, ज़बरदस्त कदकाठी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हाइट के साथ ज़बरदस्त दूध वाली अगर भैंस कोई आएगी तो उसके और भी अच्छे खासे रेट, क्योंकि अच्छी चीज़ की अच्छी कीमत मैं कहूँगा कहीं ना कहीं डेफिनेटली हमें चुकानी पड़ती है। और पशुधन जो buffalo है, थर्ड टाइमर buffalo, लास्ट तक लेकर के जाना। ये देखिए जी, सींग राउंड शेप में ऊपर, माथे से ऊपर थोड़ा सा मैं कहूँगा बड़ा घुमा है, वैसे नेचुरल सींग है।
नेचुरल सिंह है भाई कोई
कन्नीदार जो गड्ढे हैं सींग में, जो नेचुरल गड्ढे, किसी तरह का कोई मॉडिफिकेशन नहीं, बिल्कुल साफ साफ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और हाइट आप देख लीजिए, जो बॉडी वेट है वो आप देख लीजिए, नज़दीक से जो अडर की क्वालिटी है वो भी पशुपालक भाइयों को मैं दिखाऊंगा। तो थन वगैरह हैं, सबसे पहले वो आप देखिए, पूरा टाइट अडर है, किसी तरह का ढीलापन नहीं है अडर में, ये आप देखिए।
ना भाई, कोई मतलब को नहीं।
और बिल्कुल शराफत से भरपूर जो buffalo है वो थोड़ा सा उधर करें इसको प्लीज।
हाइट देख लो भाई मेरी पाँच सात,
ये देखें जी, साइड से टिट स्पेसिंग, अडर की जो क्वालिटी है वो आप देखें, ज़बरदस्त जो अडर है वो, और हाइट आप देखें, मैं कहूँगा हाइट में तो काफ़ी काफ़ी लाजवाब, काफ़ी ज़बरदस्त जो पशुधन है वो।
मेरी हाइट पाँच सात है
क्या कुछ इसका सेल करने का विचार है आपका?
भाई। सेल की बात ऐसी है, पैसे कोई भी चीज है पैसे लगते हैं। आज किसी को बता दिया गलत कमेंट करेंगे, मेरे को आदत है नहीं किसी के सुनने की, ठीक है।
ठीक है, हाँ ठीक है, हाँ
मैं करता हूँ साफ सुथरा काम, जो बता दिया वो बोल के करके देते हैं।
जी जी।
हाँ हाँ ना, दोनों एक डैड भाई शुद्ध देसी भाषा में एक डैड होगी तो एक चलेगी, लाइव जरूर चलवानी।
तो इसको भी अभी सेल करने का आप कह रहे हो प्लान है नहीं? अच्छा, लाइव चलवाओगे।
हाँ।
ये देखो जी, भाई के सर पे लाइव मिल्किंग का भूत सवार है, और भूत मैं कहूँगा सवार इस युवा अवस्था में होना भी चाहिए। भाई के फार्म से ही जो दूध था वो इसने लाइव मिल्किंग के थ्रू कितना दूध तोला था उस टाइम पे?
जब भाई एक बाईस किलो दो सौ तीस ग्राम तो ले तो
22 किलो कुछ ग्राम। फिर मोनवीर सर उस भैंस को लेकर के गए और वहां जा कर के उसने 28 किलो कुछ ग्राम जो दूध है वो दिया था।
अट्ठाईस छह सौ चालीस दिया।
और काफ़ी अच्छे दूध की जो भैंसें हैं भाई के फार्म पे। पीछे आप देखें, न सिर्फ ताज़ा ब्याई हुई भैंसें बल्कि कहीं ना कहीं बाखड़ी भैंसों का भी कामकाज है वो करते।
कई भाई ने बोला, बोले बाखड़िया का काम लग गया, बोले कि ये बात होगी, बस इस चक्कर में ये दिखाना रखी थी, नहीं बाकी तो बता दी थी आपके वीडियो के माध्यम से।
ठीक है, तो मेहनत पूरी इस पे जारी है और जल्द ही आ, अगली जंग की तैयारी है, मैं तो यही कहूँगा, है ना?
बिल्कुल
ठीक है, तो अच्छे पशुधन के लिए धनपत भाई की जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं वो रेगुलरली हमारी स्क्रीन पे चल रही हैं, आप इनसे संपर्क करें। आज का पशुधन था,
कोई भाई बे पूछा बे रात आज के भाई, अगर कहीं भाई ने दूध देखना है ना, बे फोन करे बे बात कभी भी आस के है पाँच टू पाँच दूध पे।
क्या कह रहे हो? हाँ, अच्छा, औचक निरीक्षण कोई भी कर सकता है यहाँ पे, ठीक है, किसी तरह की कोई गुंजाइश धोखाधड़ी नहीं मिलेगी।
हाँ आधी रात ना आके बैठ जाइयो।
ठीक है, तो काफ़ी अच्छा पशुधन, काफ़ी अच्छी भैंसें दिखाई। आज का पशुधन था डिस्ट्रिक्ट Rewari के गांव मसीद से। उम्मीद करूंगा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। जल्द ही मिलेंगे फिर किसी नए पशुपालक के घर या किसी बड़े dairyfarm पर। तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।